हंड्रेड परसेंट, क्योंकि एक हाथ से ताली बजती नहीं, एकदम उसका ही दोष है।
जी।
क्योंकि अगर वो मौका ना देती तो फिर ये कांड नहीं होता।
जी।
उसके मम्मी पापा जहाँ तक सुनने में आ रहा है कि उसके मम्मी पापा रोके हैं उन, हम डेफिनेटली कह सकते हैं कि वो साला पैदा हुआ था उसी लिए, वही चीज़ करने के लिए वो पैदा हुआ था।
कहीं ऐसा तो नहीं है ना आफताब कहीं पाकिस्तान का है। नमस्कार, मेरा नाम राजन शाह है और आजकल के मुद्दा पूरे देश दुनिया में चल रहा है आफताब और श्रद्धा का। आ, आप लोग सुन रहे होंगे और समझ रहे होंगे कि आफताब क्यों, कौन सा आफताब और श्रद्धा के हम बात कर रहे हैं। इस श्रद्धा जिसको 35 टुकड़ों में आफताब ने किया था और उसको पूरे जंगलों में उसके लाशों को टुकड़े टुकड़े करके जो फ्रिज में रखा था, वही फ्रिज को मैंने जो बदबू ना आए, इस सभी मुद्दे को लेकर बात करेंगे। आज जो एक चैनल है क्रिएटर छपरहिया, जो, जो मेन किरदार है हमारे आकाश किंग जी, जो आकाश कुमार के नाम से जाने जाते हैं, इन्हीं से आज बात करेंगे पूरे इस मामले को कि आखिर यह कैसे हुआ। सबसे पहले तो मेरे चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जो Chhapra Mirror Channel है उसका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं ये, और बहुत ही एक ऐसा टॉपिक लेके आए हुए हैं जिस टॉपिक पर लोग बात करने से बचते हैं, लेकिन सामाजिक मुद्दा पर बात होना चाहिए। तो उसके लिए आपको और आपके जितने भी पूरे परिवार, दर्शक रूपी परिवार है, उनको बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लाएँ।
जी। अच्छा भैया, हम देख रहे हैं श्रद्धा को 35 टुकड़ों में आफताब ने काट कर क्या किया नहीं किया, थोड़ा इसको खुलासा कीजिए दर्शक को।
जैसा कि ये चल रहा है, जो कि ये जो बात है बहुत ही वाहियात बात है और ये समाज में आजकल मतलब कि लोग बच रहे हैं इन सब चीज़ों से बोलने के लिए।
जी।
जो लव जिहाद है ये अपने चरम पर चल रहा है और ये जो कहानी है ये सेम वही कहानी है जो पहले भी हुआ करती थी, आफताब और श्रद्धा की कहानी।
जी जी। जी। जी।
दरअसल ये कांड हुआ था आपको 18 मई को, उनके बीच झगड़ा हुआ था और वो पटक के और उनके छाती पे चढ़ के और गर्दन दबा के मार दिया और फिर वो बहुत ही गहन, मतलब जैसे हम लोग अगर कोई वेब सीरीज़ देखते हैं उसमें जिस तरह का कांड होता है वैसे ही करके और बहुत ही तरीक़ों से सर्च करके उसको 35 टुकड़ों में काट के 300 लीटर का फ्रिज खरीद के उसमें उसको रख के और फिर अलग-अलग जगह पे अलग-अलग मतलब रखना, ये बहुत ही दरिंदगी भरी थी और उसको बहुत मतलब कि क्या कहा जाए, इंसानियत वो है ही नहीं, इंसान तो कर ही नहीं सकता।
जी जी। जी। जी जी। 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 अच्छा, श्रद्धा के फैमिली को कब पता चला कि मेरा श्रद्धा नहीं है?
श्रद्धा की फैमिली को दरअसल वो बात बहुत दिन बाद पता चली, क्योंकि जहाँ तक सुनने में आ रहा है, जहाँ तक हाँ, पुलिस की बयान जो आउट कर रही है, ये सारी चीज़ सुनने में आ रहा है कि जब उसका इंस्टा और व्हाट्सएप पर, मतलब सोशल मीडिया पर जब उसका आ, क्या बोलते हैं स्टेटस नहीं लग रहा था या जो भी वहाँ का नहीं हो पा रहा था, एक्टिविटी नहीं हो रहा था, तब उनको शक हुआ।
जी। जी जी। जी।
और यहाँ तक भी सुनने में आ रहा है कि ये जो हो रहा है कि वो शायद कुछ दिन तक उसके सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके उनके दोस्तों को जवाब दे रहा था और उसके बाद जब फ़ोन भी बंद आने लगा तब जाके वहाँ पे वहाँ पे उनको डाउट हुआ और तब जाके वो लोग केस किए।
अच्छा। लोगों को डाउट हुआ। अच्छा। अच्छा, पहले पता चल रहा था कि पहले, पहले श्रद्धा मुंबई थी, मुंबई से दिल्ली आई थी आफताब के पास में, और ये सब कांड हुआ। कांड होने के बाद अभी पता चल रहा है कि आफताब गिरफ्तार हो गया है।
हाँ, आफताब की गिरफ्तारी हो गई है, लेकिन वो वो भी सरदर्द बन चुका है पुलिसों के लिए और वहाँ के दिल्ली पुलिस के लिए, क्योंकि हम लोगों का कोर्ट क्या है, सबूत खोजता है, बिना सबूत का किसी को सज़ा नहीं मिल सकता है।
जी जी। कभी नहीं।
और वो इतने मतलब इतना मास्टरमाइंड है कि सम, समझिए कि हम डेफिनेटली कह सकते हैं कि वो साला पैदा हुआ था उसी लिए, वही चीज़ करने के लिए वो पैदा हुआ था, क्योंकि इतना सलीका ढंग से किया है कि अभी तक सबूत नहीं हुआ।
अच्छा। इकट्ठा नहीं।
फॉरेंसिक विभाग को भी उतना अच्छा से सबूत नहीं मिला है जितना कि वो पुख्ता होना चाहिए।
जी। आफताब जिस कमरे में उसको कांड किया था, मर्डर किया था, हत्या किया था, उसी कमरे में लगभग अभी तक था। लोगों को भनक ना लगे, आखिर उस कमरे में क्यों था, आखिर कुछ सोच सकते हैं आप?
ये तो क्यों था ये तो उसका दिमाग जाने, लेकिन कोई इंसान ऐसा नहीं कर सकता है।
हत्या करके तो भाग जाता है ना कोई।
हत्या करके कोई भाग जाए उसका हिम्मत नहीं करेगा कोई भी लाश को काट के अपने फ्रिज में रखे और फिर वहीं लगातार रहे।
जी।
मतलब ये आप समझ सकते हैं कि ये इंसानियत नहीं है, ये ये मतलब कि निर्मम हत्या हम लोग बोलते हैं ना, उससे भी कहीं आगे का शब्द है ये।
जी। जी।
ये
अच्छा, बिहार में देखते हैं कि अधिकांशतः इस तरह का प्रेम प्रसंग में हत्या होते जा रहा है। अभी वहाँ छोटू आरती हो गया, तमाम तरहों के अथी घटनाएं और हत्या होते जा रही है। आखिर यह किस कितने दिनों तक ये सब मामला चलेगा?
देखिए, ये मामला कितने दिनों तक चलेगा ये तो बात उन लोगों को ही जवाब वो लोग ही दे सकते हैं, लेकिन ये चीज़ बहुत ही गलत बात है।
जी।
देखो देखिए, प्रेम कभी गलत नहीं होता, प्रेम गलत नहीं होता, लेकिन ये डिसाइड करना चाहिए कि चलिए आप कितना भी धर्म को लांघ दीजिए, आप अपने संस्कार को लांघ दीजिए, आप मॉडर्न हो जाइए, ये सारे चीज़ चीज़ है, लेकिन लड़कियों को एक बात की चीज़ मतलब एक बात ध्यान में रखना है कि कम से कम वो इतना समझदार ज़रूर बने कि उनके लिए कौन अच्छा है और किस पे कितना विश्वास करना चाहिए, ये कम से कम तो कम से कम अपने लिए तो सीख ले ये।
जी। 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 जी।
क्योंकि चलिए बहुत लोग को होता है कि हमको मॉडर्न बनना है, हम पीछे का बात नहीं मानेंगे, माता पिता का बात मत मानिए, कीजिए प्रेम जिससे करना है, लेकिन अपने को उस काबिल थोड़ा सा बना लीजिए कि सामने वाला कैसा है उसको पहचानिए और तब उसके साथ अपना प्रेम कीजिए या जो कीजिए वो आपकी मर्जी है, आपकी राइट है, लेकिन इतना समझदार बनना चाहिए।
जी। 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 कहीं ना कहीं तो इसमें तो श्रद्धा का भी दोष है, अपने मम्मी पापा को इज्जत के उछाल कर और गई थी आफताब के पास।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, क्योंकि एक हाथ से ताली बजती नहीं, एकदम उसका ही दोष है, क्योंकि अगर वो मौका ना देती तो फिर ये कांड नहीं होता।
जी। जी।
उसके मम्मी पापा, जहाँ तक सुनने में आ रहा है कि उसके मम्मी पापा रोके हैं उनको, जो भी धर्म का हवाला ही दे के रोके हैं, लेकिन रोके हैं, क्योंकि कोई भी माँ बाप अपने संतान के लिए बुरा तो नहीं सोचता, एकदम नहीं सोचता, क्योंकि वो सारे चीज़ जिए होते हैं, वो सारे चीज़ देखे होते हैं, इसलिए।
जी। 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 कभी नहीं। जी।
और वो रोके थे और फिर भी गई। और जो भी लड़की, जो भी लड़की हो, अगर सब चीज़ कर रही हो, लेकिन अगर वो अपने लिए कौन बेस्ट है और किस पे कितना विश्वास करना चाहिए, इस चीज़ पर अगर नहीं कर सकती है तो वो कभी ये नहीं कर सकते कि मेरे माता पिता गलत हैं या फलाना गलत है, क्योंकि वो खुद ही गलत है।
खुद ही गलत है। आप एकदम क्लियर बोल रहे हैं।
बिल्कुल एकदम क्लियर बोल रहे हैं, एकदम गलत है तो गलत है, क्योंकि देखिए
जिस इंसान ने अपने बाल बच्चे को पैदा किया उसको छोड़कर और दो कौड़ी के आशिक के लिए चल जाती है घर से, ये कहाँ तक सच्चाई है भैया?
ये बिल्कुल ही गलत है और हमेशा से ही गलत है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है कि हम लोग तुलना करते हैं, कम, मतलब कि कंपेयर करते हैं किसी भी चीज़ को, तो एक लॉजिक वाइज कंपेयर किया जाए।
जी। जी जी जी।
चलिए मान लीजिए मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलूँगा, लेकिन नॉर्मली हम बात कर रहे हैं कि जो माता पिता पाल पोस के पंद्रह साल तक बिना कंडीशन का, अनकंडीशनल लव जिसे बोलते हैं, वो दे रही है, और उस पंद्रह साल, अठारह साल, बाईस साल का प्यार को छोड़ के आप एक साल जिसके साथ रह रहे हैं, दो दिन रह रहे हैं, उसको छोड़ के उसके साथ जा रहे हैं, तो ये नाइन्टी परसेंट तक श्योर है कि वो आप गलत हो सकते हैं।
जी। जी। हम्म दो दिन। जी। जी।
दो परसेंट में सही होता है तो वो अलग बात है, लेकिन मैक्सिमम आप गलत हो सकते हैं।
इसीलिए कहीं ना कहीं हमको लग रहा है कि वो श्रद्धा को देखने को मिला और छोटू आरती के देखने को मिला, इसलिए क्योंकि 18 साल का प्रेम मम्मी पापा का भूल कर और दो साल के प्रेमी के साथ में जाकर और फरार होकर जो हत्या हो रहा है, बिल्कुल ये सब नहीं होना चाहिए। लेकिन दूसरा बात, एक और बात बोल रहे हैं कि ये सब प्यार वाला मामला कब तक ख़त्म हो जाएगा? बिहार में हमेशा जान जाते रह रहा है भैया, और कहीं ना कहीं इसमें आफताब का दोष है कि नहीं है?
देखिए, दोष आफताब का भी है, आफताब का तो सबसे ज़्यादा दोष है।
जी। जी।
कहने का मतलब है कि हम लोग वैसे समाज में जी रहे हैं जहाँ पे बात हो रही है समानता की, लड़का और लड़की समान के, तो हम लोग दो नज़र से तो देख नहीं सकते हैं दोनों को।
जी। जी जी। कभी जी।
अब जब समानता की बात हो रही है तो यहाँ पे उसका गलत होना हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि उसका काम ही है। लव जिहाद का मतलब क्या होता है, हम खुल के बता रहे हैं, लव जिहाद का मतलब क्या होता है। हालांकि सब लोग नहीं होते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो लव जिहाद होता है, जिहाद का मतलब क्या होता है, जिहाद एक समझिए कि एक ऐसा शब्द है जिसका मतलब होता है कि बिना मन का एक क्या बोलते हैं छल करके और किसी को ज़बरदस्ती उस चीज़ पर कब्जा करना होता है जिहाद।
जी। जी।
अब जिहाद का मतलब ही होता है कि आप हिंदू लड़कियों को फंसाइए और उसके साथ दुष्कर्म कीजिए, उसको मार दीजिए या फिर छोड़ दीजिए। और ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूँ, ताल ठोक के कह रहा हूँ कि ऐसा आप उठा के देख लीजिए इतिहास, आप बिहार का ही नहीं पूरे भारत का देख लीजिए या अपना जिला का देख लीजिए, ऐसा आपको हजारों सुनने को मिल जाएगा।
जी।
जैसा कि मनीष_कश्यप ने शुरू में ही बोला था, उनका बात हंड्रेड परसेंट सही था, उस समय ट्रोल किया था लोग, लेकिन वो सही बोले थे, और आज वही लोग देखिए वही बात कर रहे हैं।
सही है। जी जी। कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है ना आफताब कहीं पाकिस्तान का है?
नहीं, आफताब पाकिस्तान का तो नहीं है, क्योंकि कहते हैं ना कि घर का भेदी लंका डाहे, कोई ज़रूरत नहीं है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लोग आके और यहाँ का समाज और समाज की जो इतनी भी संस्कृति को बर्बाद करें।
जी। जी।
अपने ही लोग बर्बाद करते हैं और जिनके मानसिक रूप से, जिनके मन में शुरू से ही कट्टरपंथा डाल दिया जाता है, वो वैसे ही करते हैं और वो करते रहेंगे।
जी। जी।
अगर सज़ा नहीं मिलेगा तो वो आगे भी करेगा। और रही बात है ये नियम की और रूल की, तो हम लोग भी देखते हैं पुलिस अपना काम कर रही है, लेकिन किस हद तक कर रही है, क्योंकि आजकल देखने को मिल रहा है कि जितना भी मीडिया पर जो चीज़ वायरल हो रहे हैं, जो चीज़ ट्रेंड चल रहे हैं, वो बस उतना ही दिन तक रह रहा है, बाद में लिपापोती हो जा रहा है।
जी। जी।
तो दिल्ली पुलिस से भी आग्रह हम लोग करेंगे कि आप लोग कैसे भी करके उसको सज़ा दिलवाइए, और सज़ा अगर सज़ा के रूप में होना चाहिए नियम के तहत तो उसको फांसी होनी चाहिए, एट the time फांसी होनी चाहिए।
लेकिन चलिए, बहुत बहुत अच्छा लगा क्योंकि हमारे साथ में आकाश थे, आकाश सिंह जो क्रिएटर छपरहिया चलाते थे, और ये बहुत अच्छा बात बताई जो श्रद्धा और आफताब के बात था। अगर इस वीडियो से आप लोग सहमत हैं तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आगे से कोई भी आशिक इस तरह का घटना ना घटे। क्या भैया?
बिल्कुल बिल्कुल। और मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोगों की क्या राय है, अगर मैं, अगर हम, मतलब मैं जहाँ भी गलत बोला हूँगा तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, और आप क्या सोच रहे हैं ये भी बताइएगा कि उसको सज़ा मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए।
जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
बहुत बहुत धन्यवाद।